इलाज के अभाव में छे वर्षिये बालक की मौत, परीजनों ने लगाया चिकेसको पर लापरवाही कारोप स्वासविभाग में समवेदनाय जिन्दा है या नहीं ये पता नहीं है लेकिन इंदरगर के समुदाय स्वासकेंदर में पदस्थ डॉक्टर कितने लापर वहा है ये जरूर देखने को मिला दत्याचिले के इंदरगर समुदाय स्वासकेंदर में अवस्थाओं का आलम इसकदर व्याप्त है कि अस्पताल में डॉक्टर मरीचों का इलाज ही नहीं करते हैं भूले भटके यदि डॉक्टर साहब मिल भी जाते हैं तो वे मरीच को तुरंत दत्या मेटकल कॉलेज रिफर कर देते हैं और बगैर इलाज के मरीचों को अपनी देनी पड़ती है ऐसा ही मामला आज को रुवार को देखने को मिला है जब समुदाइक स्वास केंद्र पर ग्राम बडेरी निवासी महिला रेनु जाटब अपने च्छे महीने के बच्चे को लेकर इलाज कराने अस्पताल आई थी सुबा से लेकर दुपहर तक महिला को डॉक्टर अस्पताल में नहीं मिले थक हार कर महिला अपने बिमार बच्चे को गोद में लेकर अस्पताल के OPD के मुखे दुआर पर बैठी रही बगैर इलाज के उसके बालक ने अस्पताल में ही दम तोड़ दिया पूरे समय उसकी मदद करने कोई आगे नहीं आया अस्पताल में डॉक्टर ना तो एमर्चेंसी ड्यूटी करते हैं और रूटीन ड्यूटी करते हैं पूरा मामला भगवान भरो से सिर्फ नर्सिंग स्टाफ के सहारे ही संचालित होता है इलाज नहीं मिलने पर 6 महीने के बच्चे की म्रत्यू हो गई जिससे बच्चे की मा ने हंगामा खड़ा कर दिया और पुल्स थाना पहुच कर शिकायत करने पहुच गई लेकिन थाना प्रवारी नहीं होने से उसकी शिकायत दर्च नहीं हुई सुचना मिलते तमाम मीजिया के प्रतिनीधी अस्पताल पहुच गए तो आननफानन में डॉक्टर ने जबरन महिला कुम्रे तक 25 सहित एमुलेस में बैठा कर रवाना कर दिया इंदरगर सी शिवरमन सिंगराटोर की खास रिपोर्ट अच्छा